नमस्कार, मैं doctor Hitendra Sharma, laparoscopic surgeon, Manipal hospital Ghaziabad. आज एक कॉमन सर्जिकल प्रॉब्लम की जानकारी देने के लिए जो है gall bladder stone, पित्त की थैली की पथरी या पथरियाँ। ये कॉमन सर्जिकल प्रॉब्लम है और लोग अक्सर कुछ भ्रांतियों की वजह से इसके इलाज से बचते रहते हैं। पित्त की थैली एक पाचक ऑर्गन्स के हिस्से का हिस्सा है। It's a small pouch like thing जो कि लिवर के अंडर सरफेस पे होता है। इसमें पित्त या बाइल स्टोर्ड होता है, बाइल बनता नहीं है, पित्त बनता नहीं है। ये फैट पचाने में काम करता है। इसके अंदर अक्सर पथरियां बन जाती हैं जो आजकल कॉमनली बहुत बढ़ रही हैं। एक बार अगर पित्त की थैली में पथरी बन गई तो उसका इलाज सिर्फ और सिर्फ surgery ही बचता है। किसी भ्रांति में पड़कर इसको गलाने की कोशिश ना करें। The only treatment, जो एक ट्रीटमेंट बचता है वो है कि पित्त की थैली को ऑपरेशन करके हमेशा के लिए निकाल दें। ये ऑपरेशन आजकल बहुत ही सुविधाजनक लैप्रोस्कोपिक दूरबीन विधि से करा जाता है, जिसमें पेट में चार या पांच छोटे छोटे इंसीजन्स होते हैं और पित्त की थैली को निकाल देते हैं और इस बीमारी का जड़ से खात्मा हो जाता है। भ्रांति ये है कि पित्त की थैली निकल जाएगी तो खाना पचाने का क्या होगा, उस पर बिल्कुल प्रभाव नहीं पड़ता है। शरीर को एडजस्ट करने में लगभग एक महीना लगता है, तो एक महीने के लिए खाने का परहेज होता है। घी तेल चिकनाई नहीं खानी होती, दूध वाली चीज़ें नहीं खानी होती। एक महीने के बाद एक ऐसा मरीज़ जिसके पास पित्त की थैली नहीं है और एक आम आदमी जिसके पास है, दोनों का खान पान और फिजिकल एक्टिविटीज़ सब बराबर रहती हैं। पित्त की थैली की जो पथरियाँ होती हैं, इनके कॉम्प्लिकेशंस बहुत ख़राब हैं। समय रहते इलाज ना हो तो बहुत दिक्कत हो सकती है। छोटी पथरियाँ आगे स्लिप करके डक्ट में, नली में फंस सकती हैं, जिनकी वजह से काफ़ी ख़राब पीलिया, जॉन्डिस या एक ग्लैंड पैंक्रियाज होता है उसमें सूजन आ जाती है, पैंक्रेटाइटिस, और इनकी वजह से फिर बहुत परेशानी झेलनी पड़ती है और काम बहुत बढ़ जाता है। उनसे बचने के लिए जितना जल्दी हो सके, जब भी डायग्नोसिस पता चले कि पित्त की थैली पथरी है, तो समय रहते हुए ऑपरेशन करवाकर पित्त की थैली को निकलवा देना चाहिए। ऑपरेशन के लिए सिर्फ एक दिन का Hospital स्टे होता है। आप सुबह खाली पेट भर्ती होते हैं, कुछ जांचें होती हैं, बेहोश करके दूरबीन विधि की surgery होती है और नेक्स्ट डे आपको डिस्चार्ज कर दिया जाता है। काम पर आप लगभग हफ्ता आठ दिन के बाद जा सकते हैं। तो पित्त की थैली में जब भी पथरी हो, इसको गलाने की कोशिश ना करें, समय पर इलाज करवाएं, surgery करवाएं और कॉम्प्लिकेशन से बचें। धन्यवाद।